नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम बात करेंगे प्रेग्नेंसी के दूसरे महीने के लक्षण के बारे में। जब तक आपको पता चलता है कि आप प्रेग्नेंट है, तब तक आपका दूसरा मंथ शुरू हो जाता है। प्रेग्नेंसी के पहले महीने में आपके अंदर कुछ बदलाव होते हैं जो केवल आप ही महसूस कर सकती हैं। प्रेग्नेंसी के दूसरे महीने में आपके अंदर ढेरों लक्षण दिखाई देने लगते हैं और इसी दौरान आपके गर्भ में भ्रूण का विकास भी शुरू हो जाते हैं। इसलिए प्रेग्नेंसी का दूसरा महीना आपके लिए बहुत खास होता है। प्रेग्नेंसी के दूसरे महीने में आपके लाइफस्टाइल, खान पान, शरीर में हो रहे बदलाव, भ्रूण में हो रहे विकास और इन सबसे जुड़ी कुछ सावधानियों पर भी खास ध्यान देने की ज़रूरत है। इस वीडियो में हम जानेंगे प्रेग्नेंसी के दूसरे मंथ यानी कि पाँच से आठ वीक के लक्षण। मॉर्निंग सिकनेस एक समस्या है जो आपके शरीर में हार्मोन से असंतुलित होने के कारण सामने प्रकट होती है। इसकी स्थिति में आपको रोज सुबह के समय मतली और उल्टी जैसा महसूस करते हैं। कभी-कभी यह समस्या पूरे दिन भी आपके साथ रह सकती है। प्रेग्नेंसी के दूसरे महीने में शरीर में कई तरह के बदलाव आते हैं। आपको मूड स्विंग्स भी होते हैं, लेकिन आपको इन सबसे डरने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि इन सबसे अच्छा और उत्पन्न होने वाली परेशानियों को डाइट में बदलाव में लाकर दूर करनी है। आपको सांस लेने में परेशानी हो सकती है, आपका वज़न पहले से थोड़ा बढ़ सकता है या फिर कम भी हो सकता है। आपको कुछ गंध में एलर्जी हो सकती है, आपके नाक पहले से ज़्यादा सेंसिटिव हो सकते हैं। हर समय कुछ न कुछ खाने का मन कर, करेगा या फिर कुछ भी खाने का मन नहीं करेगा। इस दौरान आपके गर्भाशय का आकार भी बढ़ना शुरू हो जाता है, जिसके चलते आपको बार बार पेशाब की समस्या हो सकती है। गर् गर्भधारण करते ही आपके शरीर में मौजूद हार्मोन उथल पुथल मच जाती है। कभी किसी हार्मोन का लेवल बढ़ जाता है तो किसी का लेवल घटता है। ऐसा होने से आपके मस्तिष्क पर असर पड़ता है, जिसके कारण आपके मूड में अचानक बदलाव आने शुरू हो जाते हैं। आप बहुत ही सेंसिटिव हो जाते हैं, आप किसी बात पर खुश हो जाती है और छोटी छोटी बात पर दुखी भी हो जाती हैं। कुछ महिलाएं तो खास चीज़ खाना में भी रुचि रखने लगती है और कुछ महिलाएं हैं जो कुछ खाने से नफरत भी करने लगती हैं। कुछ महिलाएं दूसरे महीने में खूब खुशबुओं से भी प्रति अधिक सेंसिटिव हो जाती है, कुछ खुशबू से नफरत भी करने लग जाती हैं। इन सब के अलावा बहुत सारे सामान्य लक्षण हैं जो प्रेग्नेंसी के दूसरे महीने के दौरान आते हैं। इसमें तरह तरह की चीज़ों को खाने की इच्छा होना, बार बार पेशाब लगना, कमजोरी होना, थकान होना, गैस और कब्ज होना, कम भूख लगना, शरीर में दर्द और ऐंठन होना, चक्कर आना, पेट, पैर और नसों में सूजन आना और सीने सीने में जलन होना आदि सब शामिल है। प्रेग्नेंसी में अच्छी डाइट लेना बहुत ज़रूरी है। हेल्दी खाना, पर्याप्त मात्रा में पानी का सेवन हर इंसान के लिए ज़रूरी है। हम जो खाते हैं वो अंततः हमारे स्वास्थ्य का निर्णय लेते हैं। इसलिए अगर हम फिट रहना चाहते हैं तो सबसे पहले हेल्दी फूड और ज़रूरत मुताबिक पानी का सेवन करना होगा। आपको हाइड्रेट रहना है। ज़्यादा से ज़्यादा फाइबर वाल फाइबर का सेवन करें। आयरन को अपनी डाइट में शामिल करें क्योंकि आपके शिशु के विकास के लिए बहुत मददगार होता है। प्रोटीन से भरपूर पदार्थ का सेवन करना भी ज़रूरी है। अपने खान पान पर कैल्शियम का प्रचुर मात्रा में शामिल करनी चाहिए। आपको फॉलिक एसिड, कैल्शियम सब लेना अभी से ही शुरू कर देना चाहिए। प्रेग्नेंसी के दूसरे महीने में बच्चे का विकास शुरू हो जाता है। दूसरे महीने में शिशु के शरीर का विकास शुरू हो जाता है। वह कई चीज़ों को महसूस करना भी शुरू कर देता है। जैसे जैसे प्रेग्नेंसी को ज़्यादा समय होता है वैसे वैसे बच्चे का विकास भी तेज़ी से होने लगता है। प्रेग्नेंसी के दूसरे महीने में भ्रूण का आकार करीब एक इंच तक हो जाता है, यानी कि अभी बेबी का साइज़ एक जामुन के बराबर के आकार का होगा। भ्रूण का हृदय काम करना भी शुरू कर देता है और दिमाग भी विकसित होने लग जाता है। प्रेग्नेंसी के सेवन वीक तक आप बच्चे के हार्ट बीट भी सुन सकती है। अगर आप सेवन वीक में अगर अल्ट्रासाउंड करवाएंगी तो आप अपने बेबी का हार्ट बीट भी सुन सकती है। प्रेग्नेंसी का आठ वीक तक बच्चे के छोटे छोटे डॉट की तरह आँख, नाक और होंठ भी बनने शुरू हो जाते हैं। न्यूरल ट्यूब भी बनना शुरू हो जाती है, गर्भनाल विकसित भी होने लगती है। तो दोस्तों ये थे गर्भ प्रेग्नेंसी के दूसरे महीने के लक्षण। इसलिए आप अपना खास ध्यान रखें। धन्यवाद और स्वस्थ रहें।